Back once again in Bright Avishkar. This is Rakesh Kumar from Bright Avishkar. और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Non-Action Verbs क्या होते हैं इसके बारे में पढ़ने वाले हैं और समझने वाले हैं कि कहाँ कहाँ हम Non-Action Verbs का यूज़ करते हैं, चाहे वो फिर इंग्लिश स्पोकन हो या चाहे वो फिर इंग्लिश ग्रामर ही क्यों ना हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे what is Non-Action। Dear friends, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Non-Action क्या होता है और किस तरीके से हम Non-Action को डिफाइन करते हैं। सिंपल सी बात मैं आपको बता दूं कि इंग्लिश के अंदर कुछ वर्ब्स ऐसे भी होते हैं जिनकी हम प्रेजेंट प्रोग्रेसिव फॉर्म नहीं बना सकते, वो सभी क्या कहलाते हैं, Non-Action कहलाते हैं। सिंपल से आप अपने माइंड के अंदर ये बात बैठा देंगे कि जिनके भी हम प्रेजेंट प्रोग्रेसिव कंटिन्यूस फॉर्म नहीं बना पाते, यानी प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस नहीं बना पाते, ऐसे वर्ब्स होते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, Non-Action verb कहते हैं या Non-Action Verbs कहते हैं। अच्छ-, अच्छे तरीके से एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करेंगे। जैसे I know सूरज, इस तरीके का ये सही होता है। नो यहाँ पे as a Non-Action use हो रहा है, Non-Action का जो वर्ब है वो यूज हो रहा है। उसके बाद I am knowing के सूरज नहीं कहते, he wants ए कार, इस तरीके से हम कहते, he is wanting a car नहीं कहते, we like this song, हम इस गाने को पसंद करते, we are liking this song नहीं कहते। I hope कि इस एग्जाम्पल से आपका थोड़ा बहुत कंसेप्ट क्लियर होगा, लेकिन फिर भी इसको शानदार तरीके से समझते हैं और कुछ देखते हैं कि कॉमन Non-Action Verbs हैं जो किस तरीके से बताते हैं। देखो, those express emotion, ऐसे वर्ब्स जो इमोशंस को एक्सप्रेस करते हैं वो सभी Non-Action कहलाते हैं। जैसे लव, हेट, लाइक, डिसलाइक, ये सभी क्या है, Non-Action Verbs है। उसके बाद ऐसे वर्ब्स जो क्या करते हैं, सेंस और अपीयरेंस को बताते हैं, उन वर्ब्स को भी हम क्या कहते हैं, Non-Action Verbs कहते हैं। जैसे hear, taste, smell, sound, feel, see, ये सभी क्या है, Non-Action Verbs हैं। और कुछ ऐसे वर्ड जो क्या एक्सप्रेस करते हैं, नीड और प्रेफरेंस को एक्सप्रेस करते हैं, वो भी Non-Action Verbs कहलाते हैं। जैसे वांट, नीड, प्रेफर, ये सभी क्या है, ये सभी Non-Action Verbs हैं। उसके बाद जो ऐसे वर्ब्स जो मेजरमेंट को डिस्क्राइब करते हैं, कॉस्ट, वेट, ओ, इस सभी क्या है, ये सभी क्या है, ये सभी Non-Action verb कहलाते हैं। I hope दोस्तों कि इन जो चार यूजेस मैंने आपके सामने बताए ये सभी Non-Action Verbs ही कहलाते हैं। उसके बाद अगर शानदार तरीके से इसको अगर समझना है, एक स्पोकन के लिहाज से समझना है या एक दूसरे ट्रिकी वे से समझना है, कभी भी आप नाम के बारे में बात कर रहे हो, किसी को अपना नाम बता रहे हो या किसी का नाम जान रहे हो, तब आप क्या यूज करेंगे, Non-Action use करेंगे। यानी नेम को बताने के लिए नाम क्या है, Non-Action है। क्या है, Non-Action Verbs है। इसकी कोई भी तीन फॉर्म नहीं बनती या चार फॉर्म नहीं बनती। Non-Action इस तरीके से भी हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कि ऐसे वर्ब्स जिनकी हम तीन फॉर्म्स पूरे तरीके से सही तरीके से नहीं बना पाते हैं उन्हें हम Non-Action Verbs कहते हैं। कभी भी ऑक्यूपेशन बताना हो, मैं टीचर हूं, टीचर क्या है, Non-Action है। उसके बाद रिलेशन, कभी भी रिश्ता बताना हो, जैसे she is bride, वो दुल्हन है, ब्राइड क्या है, Non-Action है। उसके बाद क्वालिटी की बात करते हैं, जैसे क्वालिटी के अंदर मैं बात करता हूं I am versatile, बहुगुनी वेर्सटाइल का मतलब यहाँ पे अब क्वालिटी है और ये क्वालिटी क्या है? Non-Action Verbs है, यानी इसकी हम कोई फॉर्म नहीं बना सकते, कंटिन्यूस फॉर्म नहीं बना सकते। कभी भी कंडीशन के अंदर जैसे कॉन्फिडेंट, स्लगिश, इस तरीके की जब भी आप क्या कंडीशन के बारे में बात करें तब आप किसका यूज करें, तब भी आप Non-Action Verbs का ही यूज करें। जो ये स्ट्रक्चर आपके सामने दिख रहा है इसी स्ट्रक्चर को आप इस के अंदर यूज कीजिए, चाहे आप नाम के बारे में बात करें, किसी के पेशे यानी ऑक्यूपेशन के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे रिलेशन के बारे में बात करें, क्वालिटी या कंडीशन के बारे में ही क्यों ना बात कर रहे हैं, आप इस जो स्ट्रक्चर है इसको आप अपने माइंड के अंदर बैठा लीजिए कि कभी भी हम नेम बताते हैं, ऑक्यूपेशन बताते हैं, रिलेशन बताते हैं, क्वालिटी बताते हैं, कंडीशन बताते हैं, तब हम इस स्ट्रक्चर का ही यूज करते हैं। एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर नाम के बारे में हमें इसको यूज करना हो, आप पूछेंगे सर क्या आप जोसेफ हो क्या, are you Joseph? मैं बोलूँ यस I am Joseph, नहीं हो तो I am not Joseph. इस तरीके से आप किसी और का भी नाम लिख सकते हैं, जैसे क्या उस लड़के का नाम अंकित है क्या, is he अंकित या is his name Ankit, इस आप कहेंगे yes his name is Ankit, नहीं है तो his name is not Ankit. इस तरीके से आप पूछ सकते हैं। आप पूछोगे सर क्या वो लड़का जो है वो मोहित है क्या, is he मोहित? मैं बोलूँ यस he is मोहित, नहीं है तो he is not मोहित। तो इस तरीके से आप जब भी किसी के नाम को बता रहे हो या पूछ रहे हो तब भी आप क्या यूज करते हैं, Non-Action Verbs का ही यूज करते हैं। उसके बाद दूसरा जो ऑक्यूपेशन यानी किसी का पेशा, वो काम क्या करता है, उसकी जॉब प्रोफाइल क्या है। तो आप पूछेंगे सर क्या वो लड़का कवि है क्या, is he poet? मैं बोलूंगा यस he is poet, नहीं है तो ही is not poet. आप इस तरीके से और भी यूज रख सकते हैं, जैसे क्या वो लड़का मोची है क्या, is he cobbler? मैं बोलूंगा यस he is cobbler, यानी उसका पेशा है जूता बनाना, यस he is a cobbler, नहीं है तो ही is not cobbler. अच्छा आप मुझे पूछेंगे सर क्या आप कंपोजर हो क्या, गाने शाने लिखते हो क्या, गाने शाने बनाते हो क्या, are you composer? मैं बोलूंगा यस I am composer, नहीं हो तो I am not composer. Dear friends, जो मैंने आपको पहले स्ट्रक्चर बताया इसी स्ट्रक्चर के अंदर आप नेम रख सकते हो, ऑक्यूपेशन रख सकते हो, रिलेशन रख सकते हो, क्वालिटी रख सकते हो, कंडीशन रख सकते हो। अब रिलेशन की बात करते हैं। आप पूछोगे सर क्या वो जो लड़की है, क्या वो जो आपके सौतीली माँ है क्या, is she your step mother? मैं बोलूंगा यस वो मेरी सौतीली माँ है। मैं बोलूंगा yes she is my step mother. अगर वो मेरी सौतेली माँ नहीं है तो मैं बोलूंगा no she is not my step mother. इसके बाद आप कुछ और भी रिलेशन रख सकते हैं, जैसे is she bride, क्या वो लड़की दुल्हन है? मैं बोलूंगा यस she is bride, नहीं है तो she is not bride. अच्छा आप मुझे पूछेंगे सर क्या वो आपका वारिस है क्या, is he your heir? H E I R का मतलब होता है वारिस होना, हियर का मतलब होता है वारिस। मैं बोलूँ no he is not my heir. तो इस तरीके से आप और भी रिलेशन के बारे में बात कर सकते हैं, जैसे सर क्या वो आपके, अ, परदादा जी है क्या, is he your great grandfather? मैं बोलूँगा यस वो मेरे परदादा जी हैं, तो मैं कहूँगा he is my great grandfather, नहीं है तो he is not my great grandfather.
तो इस तरीके से आप रिलेशन के बारे में भी Non-Action Verbs का यूज करते हैं। कभी भी रिलेशन के बारे में बात कर रहे हैं, maternal uncle, uncle, maternal aunt या कोई भी दूसरे आप रिलेशन के बारे में बात कर रहे हैं, वो सभी नॉन वर्क, Non-Action Verbs के अंदर ही आते हैं। उसके बाद क्वालिटी की बात करते हैं, यानी किसी की क्वालिटी खासियत की बात करते हैं। जैसे सर आप पूछेंगे सर क्या हम सभी बहुगुणी हैं क्या, हम सभी के पास बहुत सारी स्किल है क्या? आप पूछोगे सर आर वी वर्सेटाइल, मैं बोलूंगा यस हम सभी बहुगुणी हैं, तो मैं कहूंगा yes we all are versatile या वी आर वर्सेटाइल कहेंगे। नहीं है तो वी आर नॉट वर्सेटाइल, और आर नॉट की शॉर्ट फॉर्म आप सभी को पता है आरएंट होती है, आप सिंपल सा कह सकते हैं sir no sir we are not versatile. तो इस तरीके से किसी की क्वालिटी भी आप बता सकते हैं। अच्छा आप मुझे पूछेंगे सर क्या आप, अ, श्रीकर हो क्या, जी से काम से जी चुराते हो क्या? मैं बोलूँ नो आई एम नॉट श्रीकर। आप बोलोगे क्या वो लड़का श्रीकर है क्या, काम से जी चुराता है, इज ही श्रीकर? मैं बोलूँगा यस ही इज श्रीकर, नहीं है तो ही इज नॉट श्रीकर। उसके बाद आप दूसरा बहुत सारे यूज रख सकते हैं। जैसे आप मुझे पूछेंगे सर क्या आप संवेदनाशील हो क्या, सेंसिटिव, संवेदनाशील, मैं बोलूँगा यस आई एम सेंसिटिव, नहीं हूं तो आई एम नॉट सेंसिटिव। अच्छा अगर कंडीशन के ऊपर बात करते हैं तो कंडीशन के लिए भी हम Non-Action Verbs ही यूज करते हैं, यानी जब भी कोई कंडीशन होती है वो नॉन एक्शन वर्ब्स ही कहलाती है। जैसे क्या आप बेचैन हैं क्या सर, रेस्टलेस का मतलब होता है बेचैन होना। आप पूछेंगे मुझे क्या सर आप बेचैन हैं क्या, मैं बोलूंगा यस आई एम रेस्टलेस, नहीं हूं तो आई एम नॉट रेस्टलेस। अगर इस तरीके से आपको कुछ और पूछना सर आप क्या आप कॉन्फिडेंट हैं कि आर यू कॉन्फिडेंट, मैं बोलूंगा यस आई एम कॉन्फिडेंट, नहीं हूं तो I am not confident but she is confident, यानी वो लड़की कॉन्फिडेंट है। तो आपको पूछना हो क्या वो लड़की कॉन्फिडेंट है क्या, तो आप पूछेंगे इज शी कॉन्फिडेंट, मैं बोलूंगा यस शी इज कॉन्फिडेंट, नहीं है तो शी इज नॉट कॉन्फिडेंट। तो इस तरीके से कभी भी आप किसी के नेम की बात कर रहे हो, किसी के ऑक्यूपेशन की बात कर रहे हो, किसी के रिलेशन की बात कर रहे हो, और कभी किसी क्वालिटी के बारे में बात कर रहे हो, कंडीशन के बारे में, यानी नेम, ऑक्यूपेशन, क्वालिटी, रिलेशन और कंडीशन की जब जब बात करते हैं वो सभी क्या होते हैं, Non-Action Verbs होते हैं। इन नॉन एक्शन, किसी का नाम नॉन एक्शन है, किसी का नाम नॉन एक्शन है, किसी का ऑक्यूपेशन नॉन एक्शन है, किसी का रिलेशन नॉन एक्शन, नॉन एक्शन है, चाहे वो अंकल आंटी, वो सभी क्या है, नॉन एक्शन है। उसके बाद क्वालिटी सभी क्या है, नॉन एक्शन है, कंडीशन सभी क्या है, नॉन एक्शन है। आई होप डियर फ्रेंड्स कि आप सभी को नॉन एक्शन की सही से समझ में आ गया होगा। तो इसीलिए मैं आपको सामने कुछ एक स्लाइड दे रहा हूं, ऑक्यूपेशन, रिलेशन, क्वालिटी और कंडीशन। आप वीडियो को पॉज करें और उसके बाद इन सभी के मीनिंग आप ढूंढें और ताकि आप भी अपने आप को इसमें इन्वॉल्व कर पाएं और अच्छे से इसको सीख पाएं। आई होप डियर फ्रेंड्स कि आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल साबित रहा होगा। अगर आज से पहले भी अगर कभी आपने Non-Action Verbs पढ़े थे तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर बताएं कि सर हमने पहले भी पढ़ा था। अगर आपके लिए ये नया है तब भी आप मुझे बताएं कि सर हमने ये फर्स्ट टाइम पढ़ा यूट्यूब के अंदर या फर्स्ट टाइम हमने अपनी डेली लाइफ में पढ़ा या अपनी लाइफ के अंदर पढ़ा, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए। Thank you very much.